नमस्कार दोस्तों, मैं ASTROLOGER Vijay kumar अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे शनि की साढ़ेसाती क्या होती है, शनि की साढ़ेसाती कुंडली में कैसे देखें और शनि की साढ़ेसाती हमारे जीवन में क्या प्रभाव डालती है। देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि शनि की साढ़ेसाती होती क्या है। जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठा होता है, गोचर करते समय शनिदेव जन्मकालीन चंद्रमा से जब बारहवीं राशि में प्रवेश करते हैं तो शनि की साढ़ेसाती शुरू हो जाती है। शनि की साढ़ेसाती साढ़े सात वर्ष की होती है। गोचर करते समय शनिदेव जन्मकालीन चंद्रमा से जब एक घर पहले राशि में प्रवेश करते हैं तो शनि की साढ़ेसाती शुरू हो जाती है। ढाई साल शनिदेव चंद्रमा से पहली वाली राशि में रहते हैं और ढाई साल शनिदेव जिस राशि में चंद्रमा बैठा होता है उस राशि में रहते हैं और ढाई साल शनिदेव जिस राशि में चंद्रमा बैठा होता है उससे आगे वाली राशि में रहते हैं। इस तरह से शनिदेव की साढ़े साती साढ़े सात वर्ष की होती है। दोस्तों, शनि की साढ़े साती हमारे जीवन में क्या प्रभाव डालती है? देखिए, हमारे दो ग्रह ऐसे होते हैं जो भ्रमण करते समय सबसे ज्यादा एक राशि में रहते हैं, जिसमें शनिदेव सबसे ज्यादा ढाई साल एक राशि में रहते हैं, उसके बाद गुरुदेव एक साल के आसपास एक राशि में रहते हैं और दोनों का ही काम हमें देने का होता है। गुरुदेव हमारी गलतियों को क्षमा करके हमें देने का काम करते हैं और शनिदेव हमारे बुरे कर्मों का दंड दे करके हमें देने का काम करते हैं। देखिए, कुंडली के माध्यम से शनि की साढ़ेसाती कैसे देखें, उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करना और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरी अगली वीडियो अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाएगा। देखिए, कुंडली में शनि की साढ़ेसाती देखना बहुत आसान है। देखिए, यहाँ पर मैंने ये एक लगन कुंडली बनाई है। अब हमें कुंडली में सबसे पहले ये देखना है कि चंद्रमा कौन सी राशि में बैठा हुआ है। चंद्रमा जिस राशि में बैठा होता है, गोचर में भ्रमण करते करते शनिदेव जब चंद्रमा से पहली वाली राशि में प्रवेश करते हैं तो शनि की साढ़ेसाती शुरू हो जाती है, जिसे हम शनि की साढ़ेसाती का पहला चरण कहते हैं। और जब शनिदेव पहली राशि से दूसरी राशि में यानी कि चंद्रमा वाली राशि में प्रवेश करते हैं तो ये साढ़ेसाती का दूसरा चरण शुरू हो जाता है। और जब शनिदेव चंद्रमा से आगे वाली राशि में प्रवेश करते हैं तो ये साढ़ेसाती का तीसरा चरण शुरू हो जाता है, जिसे हम शनि की उतरती साढ़ेसाती कहते हैं। देखिए, जब इस जातक का जन्म हुआ उस समय चंद्रमा मेष राशि में बैठे हुए थे और शनिदेव कर्क राशि में। शनिदेव ने भ्रमण करते करते जब मीन राशि में प्रवेश किया तो इस जातक के ऊपर शनि की साढ़ेसाती शुरू होगी। और जब शनिदेव ने मीन राशि में प्रवेश किया तो इस जातक के ऊपर शनि की साढ़ेसाती का पहला चरण शुरू हो गया। और जब शनिदेव ने पहली राशि से चंद्रमा वाली राशि में प्रवेश किया तो साढ़े साती का दूसरा चरण शुरू हो गया। और जब शनिदेव ने चंद्रमा से आगे वाली राशि में प्रवेश किया तो साढ़े साती का तीसरा चरण शुरू हो गया, जिसे हम शनि की उतरती साढ़े साती कहते हैं। देखिए, जब शनिदेव ने मेष राशि से वृष राशि में प्रवेश किया तो इस जातक के लिए उतरती साढ़े साती हुई और जिस जातक की मिथुन राशि होगी उस जातक के लिए शनि की साढ़े साती का पहला चरण शुरू हो जाता है। और जब वृष राशि से मिथुन राशि में शनिदेव प्रवेश करेंगे तो इस जातक के ऊपर से शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। दोस्तों, बहुत आसान है ये देखना कि कुंडली में शनि की साढ़े साती कैसे देखें। केवल हमें सबसे पहले ये देखना है कि चंद्रमा किस राशि में बैठे हुए हैं। चंद्रमा जिस राशि में बैठे होते हैं उससे पहली वाली राशि में जब शनिदेव प्रवेश करते हैं तो साढ़े साती का पहला चरण शुरू हो जाता है। और जब शनिदेव पहली राशि से चंद्रमा वाली राशि में प्रवेश करते हैं तो साढ़े साती का दूसरा चरण शुरू हो जाता है। और जब शनिदेव चंद्रमा से आगे वाली राशि में प्रवेश करते हैं तो साढ़े साती का तीसरा चरण शुरू हो जाता है। इस तरीके से शनि की साढ़े साती ढाई वर्ष, ढाई वर्ष, ढाई वर्ष यानी कि साढ़े सात साल की होती है। देखिए, गोचर कुंडली के माध्यम से भी शनि की साढ़े साती कैसे देखें। देखिए, यहाँ पर मैंने ये एक गोचर कुंडली बनाई है। गोचर कुंडली यानी कि वर्तमान कुंडली, यानी कि वर्तमान में इस समय शनिदेव कहाँ पर भ्रमण कर रहे हैं। तो इस समय शनिदेव मकर राशि में भ्रमण कर रहे हैं। जिन लोगों की मकर राशि है उनके ऊपर शनि की साढ़े साती का दूसरा चरण चल रहा है। पहला चरण उनका खत्म हो चुका है। और जैसे ही शनिदेव मकर राशि से कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे उनके ऊपर साढ़े साती का तीसरा चरण शुरू हो जाएगा, जिसको हम शनि की उतरती साढ़े साती कहते हैं। और जैसे ही शनिदेव कुंभ राशि से मीन राशि में प्रवेश करेंगे तो जितने भी जातक मकर राशि वाले हैं उनके ऊपर से शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। इस तरीके से हम सभी राशियों के ऊपर शनि की साढ़े साती देख सकते हैं। देखिए, कुंडली के माध्यम से ये तो हमने जान लिया कि शनि की साढ़े साती कैसे देखें, लेकिन शनि की साढ़े साती हमारे जीवन में क्या प्रभाव डालती है, शनि की साढ़े साती में हमें किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, शनि की साढ़े साती में हमें कर्म के फल कैसे मिलते हैं, शनि की साढ़े साती व्यक्ति को कैसे सोना बना देती है, शनि की साढ़े साती में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और शनि की साढ़े साती में हमें क्या उपाय करने चाहिए। देखिए, कुछ परिस्थितियों में साढ़े साती शुरू होते ही व्यक्ति को मानसिक तनाव, टेंशन, बुद्धि भ्रमित होना, व्यापार में घाटा होना, नौकरी छूट जाना, गलत डिसीजन के कारण कर्जा हो जाना, घर में झगड़ा, कलह कलेश, भाइयों में किसी बात को लेकर के झगड़ा हो जाना, एक परेशानी खत्म होते ही दूसरी शुरू हो जाना, घर में छोटी मोटी बीमारियाँ शुरू हो जाना, कई बार व्यक्ति को गंभीर बीमारी तक हो जाती है और व्यक्ति आर्थिक रूप से और मानसिक रूप से बहुत परेशान हो जाता है। और कुछ परिस्थितियों में शनि की साढ़े साती शुरू होते ही शनिदेव व्यक्ति को इतना दे देते हैं कि व्यक्ति के पास मान सम्मान और पैसे की कोई कमी नहीं रहती और जाते जाते व्यक्ति से सब कुछ छीन भी लेते हैं। व्यक्ति अपने घमंड के कारण, अपने गलत डिसीजन के कारण जहां जहां व्यक्ति पैसा लगाता है, पैसा डूबता चला जाता है और व्यक्ति आर्थिक रूप और मानसिक रूप से परेशान हो जाता है और व्यक्ति के ऊपर कर्जा हो जाता है। ये सब कुंडली में शनिदेव की प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि शनिदेव की कुंडली में प्लेसमेंट कैसी है। कुछ लगन हमारी ऐसी होती हैं जिनमें शनिदेव योग कारक होते हैं। वृष लगन, मिथुन लगन, कन्या लगन, तुला लगन, मकर लगन और कुंभ लगन। इन लगनों में शनिदेव ज्यादा बुरा फल नहीं देते। अगर शनिदेव की प्लेसमेंट भी अच्छी हो तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ऊंचाइयों को छूते हैं, बहुत तरक्की करते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे राजनेता बन जाते हैं। ऐसे व्यक्ति शनि की साढ़े साती में अच्छी इंडस्ट्रीज के मालिक बन जाते हैं। और कुछ लगनें हमारी ऐसी होती हैं, कर्क लगन, सिंह लगन, धनु लगन, मीन लगन। इन लगनों में शनिदेव मारक ग्रह होते हैं और अगर शनिदेव की प्लेसमेंट भी खराब हो तो शनिदेव अपनी साढ़े साती में व्यक्ति को बहुत परेशान कर देते हैं। और दो लगनें हमारी ऐसी होती हैं, मेष लगन और वृश्चिक लगन, जिसमें शनिदेव सम होते हैं और अपने एवरेज फल देते हैं। लेकिन ये सब कुंडली में शनिदेव की प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो हमें खराब फल देंगे या अच्छे फल देंगे। लेकिन एक बात तो तय है दोस्तों, शनिदेव न्याय के देवता हैं, चाहे कोई भी लगन की कुंडली क्यों ना हो, व्यक्ति के जैसे कर्म होते हैं शनिदेव उसको उसके कर्मों का वैसा ही फल जरूर देते हैं। अब नंबर दो, कर्म के फल। शनिदेव हमें कर्म के फल कैसे देते हैं? देखिए, शनिदेव के बारे में ये बात बहुत प्रचलित है, शनिदेव ने अपने पिता सूर्य को भी दंड दे बिना नहीं छोड़ा था। शनिदेव व्यक्ति को उसके कर्मों का फल जरूर देते हैं। अगर आपने अच्छे कर्म किए हैं तो आपको अच्छे फल मिलेंगे, अगर आपने बुरे कर्म किए हैं तो आपको शनिदेव दंड दिए बिना नहीं छोड़ेंगे। आपने किसी को धोखा दिया है, आपने किसी का दिल दुखाया है, किसी के पैसे मार लिए हैं, या कुछ लोग जिनकी कंपनियों में मजदूर काम करते हैं, कर्मचारी काम करते हैं, उनको सताया है या परेशान किया है, जब भी शनि की साढ़े साती आती है या दशा अंतरदशा आती है तो शनिदेव उनको उनके कर्मों का फल ज़रूर देते हैं, क्योंकि शनिदेव इन लोगों के कारक होते हैं। नंबर तीन, सोना बना देता। देखिए, शनि की साढ़े साती में व्यक्ति सोना कैसे बन जाता है? साढ़े साती में व्यक्ति जब अपने बुरे कर्मों के कारण समस्याएँ भोगता है, परेशानी भोगता है, कई बार गलत डिसीज़न के कारण कर्जा हो जाता है, अपनों से रिश्ते खराब हो जाते हैं, कई बार व्यक्ति बीमारी का शिकार भी हो जाता है, उसको अच्छे बुरे, सही गलत, अपने पराये पैसे की अहमियत, सभी चीज़ों का ज्ञान हो जाता है और व्यक्ति सोच समझ करके चलना शुरू कर देता है। व्यक्ति के नए जीवन का निर्माण होता है, क्योंकि संघर्ष करते करते उसको सभी चीज़ों का ज्ञान हो जाता है और व्यक्ति सोना बन जाता है। शनिदेव भी तो यही चाहते हैं कि व्यक्ति अच्छे कर्म करे और अच्छा इंसान बने। नंबर चार, ध्यान क्या रखें। देखिए, शनि की साढ़े साती में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो उसी को करते रहें, उसको ना बदलें। अगर आप नौकरी करते हैं तो अपने सभी स्टाफ से तालमेल बना करके रखें, नहीं तो आप किसी समस्या में फंस सकते हैं। घर में कुछ ऐसी स्थितियाँ, परिस्थितियाँ बनती हैं जब बेवजह झगड़े शुरू हो जाते हैं। ऐसी बातों का ध्यान रखें और कहीं गलत जगह पैसा लगाने से बचें, नहीं तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। किसी मजदूर को, कंपनी में काम करने वाले कर्मचारी को, रेहड़ी पटरी लगाने वाले किसी भी व्यक्ति को परेशान ना करें, किसी को सताए ना, क्योंकि शनिदेव इनके कारक होते हैं। अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि शनिदेव आपको अच्छा ही फल देंगे। नंबर पांच, उपाय। शनिदेव की साढ़े साती में हमें क्या उपाय करने चाहिए? देखिए, शनि की साढ़े साती के तीन उपाय मैं आपको ऐसे बताता हूं। अगर आप इन उपायों को मन लगाकर करते हैं तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है, परेशानी चल रही है, सब खत्म होती चली जाएगी। देखिए, पहला उपाय है बीज मंत्र। अगर आप शनिदेव की एक माला डेली करते हैं तो आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है उसका समाधान जरूर होगा। देखिए, बीज मंत्र हमारे जीवन में कैसे काम करते हैं, इसके ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई है, पार्ट 25, आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। देखिए, जब किसी ग्रह के सामने हम प्रार्थना करते हैं, नमन करते हैं कि हे शनिदेव, मैं अपने बुरे कर्मों के कारण जो समस्या भोग रहा हूं, परेशानी भोग रहा हूं, मेरी गलतियों को क्षमा करें, मुझे अपने अच्छे फल दें, तो ग्रह आपको लिए पॉजिटिव हो जाता है और अच्छे फल देने शुरू कर देता है। नंबर दो, शनिवार वाले दिन किसी शनि मंदिर में जाएं, वहां पर तेल का दिया जलाएं और शनिदेव के आगे प्रार्थना करें कि हे शनिदेव महाराज, मैं अपने बुरे कर्मों के कारण जो समस्या भोग रहा हूं, दिक्कत भोग रहा हूं, कृपया मेरी दिक्कत का समाधान करें, मुझे अपने अच्छे फल दें।
लेकिन एक बात का ध्यान रखें, याद रखें कि शनिदेव के ऊपर तेल वही लोग चढ़ाएं जिनकी कुंडली में शनिदेव मारक होते हैं, और अगर किसी की कुंडली में शनिदेव योग कारक हैं और वो तेल चढ़ाते हैं तो उनको नुकसान भी होगा। देखिए, पहले आप अपनी कुंडली का किसी अच्छे ज्योतिष से विवेचन कराएं, उसके बाद ही शनिदेव के ऊपर तेल चढ़ाएं। नंबर तीन, शनिवार वाले दिन ही किसी पीपल के पेड़ के नीचे एक दिया जलाएं और उसके सात चक्कर काटें और पीपल देव से प्रार्थना करें कि हे पीपल देव महाराज, मेरे जीवन में जो भी समस्याएं चल रही हैं, परेशानी चल रही हैं, कृपया उनको खत्म करें, उनका समाधान करें। देखिए, पीपल के पेड़ का और शनिदेव का आपस में क्या संबंध है, इसके बारे में मैं आगे एक वीडियो बनाऊंगा जिससे आपको ये पता चल सके कि हम पीपल के पेड़ के नीचे दिया क्यों जलाते हैं और पीपल के पेड़ के नीचे प्रार्थना करने से हमारी समस्या का समाधान कैसे हो जाता है। दोस्तों, जो भी मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश की है, बताने की कोशिश की है, जो भी मैंने यहाँ पे आपको शनि की साढ़े साती के बारे में जानकारी दी है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, क्योंकि मेरी अगली वीडियो अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाएगा। तब तक के लिए thank you.